हेई वाट इस अप गाई शुभाम येर फ्रम टेक मीडिया टीवी और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे HP Pavilion X2 Notebook के बारे में इस Notebook की सबसे खास बात है कि यह detachable है और आप इसे laptop और tablet दोनों की तरह यूज़ कर सकते हैं स्पेसिकेशन की बात करें तो X2 Notebook 10.1 तॉच स्क्रीन डिस्प्ले में अवेलेबल है 2GB of DDR3 RAM के साथ 64 bit of Windows 10 operating system hard disk की capacity 500GB चले बात करते हैं इसके कुछ pros and cons के इस product की market price $500 that is near about 28,000 to 32,000 pros में सबसे पहले बात करते हैं इसके speakers की जो की front facing है जिसकी quality एकदम perfect है battery की बात की जाए तो यह product normal use में आपको 6-8 गंटे की battery life देता है cons में atom processor as usual आपके processing experience में दिकत लाएगी laptop detachable होने के कारण जरा से भी धक्के के साथ detach हो जाता है आप इस laptop को कहीं भी ले जा सकते हैं किसी भी तरह से carry कर सकते हैं चलिए अब laptop को जरा पास आके analyze करते हैं राइट साइड में आपको volume बटन मिलेगा उसके बाजू में windows बटन इससे press करने से start menu pop-up होगा उसके बाजू में memory card insert करने के लिए port फिर HDMI port and then USB type C for charging और उसके बगल में USB port left side में 3.5 mm का audio jack bottom में detach करने के लिए port कीबोर्ट को closely देखे तो ये small keyboard है with 89 keys बाकी I wish HP ने इसमें कम से कम 2 USB port दिये होते I would like to give this product 8 out of 10 आज के इस वीडियो में इतना ही मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा आप इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लगातार ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल Tech Media TV को सब्सक्राइब करें जिसे कि आप फ्री में ऐसे ही व आप से विदा लेता हूँ और फिर मिलता हूँ ऐसे किसी वीडियो के साथ